हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक तो जीनेस अप्रोच, मैं हूँ सुप्रागुप्ता और आपके साथ लेके आए हूँ आरेस अगरवाल के मैथ्मेटिक्स बुक के क्लास 9 के कम्प्लीट सलुशन, यहाँ पर आपको स्टेप सलुशन प्रोवाइड किया जाएंगे और हर एक एक्सराइस को कम्प्लीट लिस्कुशन किया जाएगा ओके सो आपके लिए सीदीज बहुत ही हल्फुल रहेगी तो आइए स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे बार में कुछ इन्फोर्मेशन दे गई है आपसे देख सकते हैं और यह रही चैनल के बार में कुछ यूस्फुल इंफोर्मेशन जो कि आपके लिए काफे हल्फ पूट रहेंगे ओके फ्रेंड वाइज स्टार्ट करते हैं इक्सराइज 1C का question number 7 अभी तक हमने exercise 1C के 1-6 question पुरी तरिके से कर लिए है और exercise 1A and 1B आपके अपके अपके साथ आपके साथ पॉर्रनॉम्स को भी आपको पे लिस्ट मिल जाएगी आपको मेरे चानल पर तक है आप उसे भी साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आपको प्रूफ करना है कि आपका यह है कि नहीं तो हम क्या करेंगे देखिए सबसे पहले हम यहाप एक assumption कर लेते हैं इसे let कर लेते हैं कि let us assume to the contrary that हम यह assume कर लेते हैं कि जो आपका 3 प्लस रूट 3 है यह इस आपका क्या है यह rational है अब समझेगा rational होने का यहाँ पर sense क्या हुआ कि अगर rational होगा it means मैं यहाँ पर यह बात कह सकती हूँ न कि जब rational होगा so यहाँ पर हम बोलेंगे क्या कि thus यहाँ पर कह सकते है then 3 प्लस रूट पाइ 3 is equal to what p by q पर में हो जाएगा जहाँ पर जो आपका p and q होगा यह आपके क्या हो जाएंगे को प्राइम हो जाएंगे और आप कह सकते हैं q will be not equal to 0 होगा हमें कंडिशन आप एक्जाट डिका सकते हैं और जब ऐसा होगा तो दिखें यहां पर यह भी तो बोलेंगे अब अगर आप इसे सॉल्फ करेंगे तो आप लिखेंगे ना रूट 3 is equal to what p by q minus 3 आपको 3 अधर आजाएगा फिर आप जब SM देंगे तो आप लिखेंगे p minus 3 q upon q यहां आपका रहरा क्या रूट 3 तो इससे आपको चीज़ें क्या समझ में आई इससे आप साफ-साब यह बात किया सकते हैं यह इस अब क्या सकते हैं दिखें जब आपको यह कर्डीशन मिली तो इसका यह एक आपकी रेश्नल वैलु सर्फोम जाएगे एक अडिस्ञ बीरेश्नल सो वी कैन से वट जब यह रेश्नलों की रूटंब से कि आपके रीन रायगा यहां पर कि में हち 已 कैं पता है की रूटंब का समतित कर रहा है का रहा है एक कोन्तित क्त पर इस इर्रेशनल असलियत में क्या पता है कि आपको इर्रेशनल होता है और यहां आपसे कहले है रूट 3 रेशनल हो जाएगा तो यह बात के लेते हैं यह तो पॉसिबल ही नहीं हो सकता जो हमारे एसेमशन है इस इनकरेक्ट और जब एसेमशन आपका इनकरेक्ट होगा तो विवर से वोट कि 3 प्लस 3 रूट 3 इस इर्रेशनल जबके जो हमने एसेमशन किया था वह उने रेशनल खेले किया था तो यह हमारे यह पे वलत हो जाएगा अब आईए इसी तरीके से देखते हमारा यहां पे सेकंड पार्ट आपको गिवन है रूट 7-2 तो आईए लिख लेता है यहां पे सेकंड पार इस वोट रूट 7-2 यह आपको बताना है कि यह क्या होगा चिक है तो अगें हम यहां पे देखे ऐसे ही लिखेंगे सबसे पहले हम साफ साफ यहां पे लिख लेंगे कि let us assume हम अगें ही यहां पे assume कर लेंगे कि let us assume जो आपको यह दिया हुआ है रूट 7-2 ठीक है तो हम इसका उल्टा यहां पे लट करेंगे कि इसका contrary let कर लेंगे कि contrary that रूट 7-2 इस रेशनल यह आप क्या है यह रेशनल है और अगर यह रेशनल होगा अगें आपको प्राइम्स हो जाएंगे आट विवसे क्यू इस नॉट इकवल टू जीरू इतनी बातों में यहां पर समझ चुके हैं अब देखें जब ऐसा आपको समझ यहां पर होगा लापी तो बात यहां पर कह सकते हैं तो directly कि it ने जो रूट 7 की वालू हो जाएगी वो क्या हो जाएगी वो अपिसकते ना P बाई Q ॉर यह प्लस 2 हो जाएगा राइट शाएगा और क्या थरुट यह झाइगा चला जाएगा जब हम इसमें value रखेंगे पी और क्यों की तो हमें क्या मिल जाएगा then हमें यहाँ पर value मिल जाएगी जो देखें जब को यहाँ पर given है P plus 2Q upon Q is rational और जब यह part आपका rational होगा then यह क्या पुछो कर रहा है कि root 7 is also rational यह भी आपको rational दिखा रहा है जब कि हमें अपने assumption से पता है कि root 7 आपका irrational number होता है जो कि इस बात को contradict कर रहा है ठीक है हम यहाँ पर लिखेंगे साब साब but this contradicts the fact that root 7 is irrational यह इस fact को cut कर रहा है so therefore हम क्या बोलेंगे कि so कि so our assumption जो हमने assumption किया था okay is wrong वो wrong है okay that is हम क्या बोलेंगे कि root 7 minus 2 है is irrational okay and this will be our answer यह आपका यहाँ पर complete answer बन जाएगा ठीक है अब आगे देखते है next part हमने first second part कर लिया third part में आपको given है cubic root 5 multiplication cubic root 25 तो आई लिख लेते हैं cubic root आपको given है यहाँ पर 5 multiplication cubic root 25 और यहाँ आपको यहाँ पर given है third part तो आई समझने कैसे करेंगे सबसे पहले आप यहाँ पर देखें इसे लाइन से लिख लेंगे कि देखें जो आपको यहाँ पर given है यहाँ आपका cubic root के अंदर उन्हों आपको यहाँ पर देख सकते हैं तो इसे आप से आप से आप देख सकते हैं जो cubic root 125 और यह क्या हो जाएगा देखें इसे आप चाहँ ऐसे लिख लिजिए 5 multiplication 5 multiplication 5 जब पेर से बाहर एक निकलेगा तो आपको क्या देगा 5 देगा और 5 आपको क्या है 5 इस आपको आपको यहाँ पर आंसर हो जाएगा तो क्या आपको समझ में आया जब 5 आपको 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 यहाँ रिशनल नंबर है ठीक है इस तरीके सामें से करेंगे अब को कि आया है आपको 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 अपना गुफ्ट पार देखते है झूफ्ट से जेंगे उनल्ड शेंगे और भी लिखेंगे सेवन मुल्टिकेशन 3 43 अब आप देखिए 343 को मैं लिख सकती हूँ 7 multiplication 7 multiplication 7 मैंने यह कैसे लिख दिया को कि देखिए 49 7 जो आपका होता है यह होता है 343 तो मैंने इसे को बस breakdown कर दिया अब जब आप देख रहे हैं यहाँ पर square root लगा है तो इससे आपका एक पेर बाहर आएगा इससे एक बाहर आएगा तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे कि 7 multiplication 7 that means कितना आगया 49 okay so we will say that क्या जो it is a rational number ठीक है यह आपका क्या हो जाएगा यह आपका rational number हो जाएगा and this will be your answer of the fourth part now moving towards fifth part ठीक है 5th part में आपसे कह रहा है root 13 upon 117 तो आई लिख लेता है यहाँ पर root 13 upon 117 and this is the fifth part देखे इसमें भी आप सेम काम करेंगे जब इसे आप आप सॉल्व करेंगे तो आप देख सकते हैं आप जैसे कि आपको दिया हुआ है root 13 तो देखे यह आपका cut हो जाएगा जो हम इसे solve करेंगे root और देखे थर्टीन वंदा थर्टीन और थर्टीन नाइन आपका क्या होता है यह 117 होता है तो इस हेसाब से हमें यहां पर value कितने मिल जाएगी यहां रूट से बाहर निकालेंगी तो कि आप लिखेंगे 1 और यहां में लिखेंगे 3 3 9 कोई इश्यू नहीं है ऐसे से करके लिख लिखेंगे और जब हम रूट से बाहर निकालेंगे तो हमें आपके क्या लिखेंगे कि 1 by 3 तो 1 by 3 आपका क्या हो जाएगा यह आपका rational number हो जाएगा तो आपका यहां पर यहां पर यहां पर आपके रेशनल number दिया हुआ था अब आए बढ़ते है लास पार्ट की उर्ट आपको six part given है that is root 8 multiply root 2 तो आइए लिख लेते हैं यहां पर क्या हो जाएगा root 8 six part is what root 8 multiply root 2 तो इसे जब हम लिखेंगे तो आप देख सकते हैं तो 8 multiplication 2 लिखेंगे और यह आपका क्या जाएगा root के अंदर 16 और जब यह बाहर आएगा तो आपको क्या देगा 4 क्यों क्योंकि देखें आप इसे लिख सकते हो ना 4 416 ठीक है आप इसे आप ऐसे लिख सकते ह हैं 4 416 और पेयर में से आप एक बाहर निकास सकते हैं तो जैसे ही आपको यह 4 मिला तो आप क्या बोलेंगे so it is a rational number ठीक है यही आपका rational number हो जाएगा and this will be your answer इसके according आप देख सकते हमें चहाँ पर question मिला उसमें हमें जो last part था वो भी rational number मिला है okay that is the sixth part और fifth part भी rational number मिला ठीक है और इसी तरीके से देखिए fourth part भी आपको दिया गया था rational number okay and third part भी आपका rational number ही था जबकि आपके जो first or second part थे जिसे हमने contradict तरीके से प्रूफ किया है वो आपके क्या है वो इरrational number given है ठीक है तो ध्यान रखेगा इस तरीके सामने इस question को किया तो बस आपको root देखके नहीं सोच देना है कि root देखते ही आपके रीचे किवा आपका इरrational होगा बिल्कुल नहीं जैसे अभी आपने जो question देखा है थर्ड पार्ट में उसमें भले से आपको देखे रूट्स देख रहे थे यह जो question थे क्यूबिक रूट थे यह भी रूट्स थे लेकिन यह आपका क्या था यह आपका rational number निकल था जो नमबर आपके रूट्स क्या question number 8 देखेंगे okay okay friends तो hopes आपको पूरे question अच्छे से समझ में आउंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने friends में share करें and yes like करना बिल्कुल ना भूले अगर आप चैनल पे नए आया है तो चैनल को subscribe कर ले असासत बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर ले ताक का link जहां पर आप मुझे follow कर सकते हैं description box पर आपको इन सब का link मिल जाएगा और telegram पर जुड़ें क्योंकि वहां पर मैं आपको regular basis पर वीडियो के notification देती रहती हूं and आपको PDF प्रोवाइट करती हूं ठीक है तो यह हमारा चल रहा है chapter number 1 का series next question हम इसके बाद discussion करेंगे next lecture में